अगर आपका फॉन पुराना हो चुगा है अगर आप नए देने भी सोचने हैं तो इस ख्याल को बोलते हैं क्योंकि आज हम अपको इस वीडियो में आपके बिताने वाले हैं जिससे आपका फॉन विल्कुल नए नए फ्रेश बन जाएगा विल्कुल फ्रेश और आपको ऐसा लगे रहती दुपान से एक नए फॉन ले गया है तो दोस्तों क्या आप भी जानना चाते हैं यह ट्रिक को जानने के लिए इस वीडियो को लाइप करें और इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तों चलिए लिए बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों उस ट्रिक को अपने मुबाईल में वाइक करने के लिए आपको एक मुबाईल एप डाउनलोड करना होगा जिस एप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो यह है वो एप आपको मैं जूम करके दिखा देता हूं रिपेर सिस्टम तो आपको इस एप को डाउनलोड कर देना है नीचे गए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिये गए से तो हम इस एप को ओपन करते हैं तो दोस्तो देखी सकते हैं कि यह एप ओपन हो चुका है और यहां पर हमें बहुत सारे ओप्शन मिल रहे हैं तो दोस्तो यहां पर आपको सबसे पहले जाना है तोल्स में और तोल्स में जाकर यहां पर देख सकते हैं कि हमें चार ओप्शन मिल रहे हैं साथ टेस्टिंग, फॉन कोलर, बेकप अपस, रूट छेकर तो दोस्तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है हार्डवेर सेटिंग तो दोस्तो देखी सकते हैं कि यहाँ पर आप सब कुछ कुछ चैक कर सकते हैं कि आपको मॉबाइल में क्या खराब रहा है तो हम चेक करते हैं, speaker test यह देखिए दोस्तों, यह computer हमें बता रहे हैं कि your speaker working is well तो दोस्तों, अगर हम sim card पर click करते हैं तो दोस्तों, your sim card is ready, शो कर रहे हैं तो अगर हम यहाँ पर check करते हैं, vibration test I understand यह देखिए हमारे phone को vibrate कर रहा है और हमारे display चेक करते हैं कर तो तो देखी सकते हैं कि हमारा display भी ओपी है test screen box 3 pixels, you can easily status touch of the touch panel and use it is to such confirmation of multi-touch signs disappearing तो दोस्तों देखी सकते हैं कि इसमें बहुत ही अच्छे feature मिलते हैं तो देखी सकते हैं दोस्तों यह हमारे display को touch check कर रहा है हमारे display की भी well working है या नहीं तो दोस्तों इस app में बहुत ही सारे feature हैं जैसे कि phone puller तो देखी सकते हैं कि हमारे phone को pull कर रहा है तो इसने हमारे phone को pull कर दिया है तो आप इस app को rate भी कर सकते हैं और यहां पर battery saver यहां पर तरह तरह के बहुत सारे feature मिलते हैं जिसकी normal mode आपको इसको allow कर लेना है इस app को वरना यह काम नहीं करेगा तो दोस्तो चलिए back होते हैं और यहां पर चलते हैं हम home पर तो यहां पर आप देखी सकते हैं कि यहां पर feature मिलते हैं clean cash boost ram, battery saver, repair system, repair system पर हम चलते हैं तो देखी सकते हैं कि यह आपके system को boost कर रहा है system repairing जो भी आपके mobile में app है उन सब को check करेगा यह और अगर इसको कुछ दिक्कत लगी तो यह आपको बता देगा भी इस app में दिक्कत है तो यह system checking कर रहा है तो यह फिर से एक add आ चुकी है तो दोस्तो sorry यह देखिए दोस्तों यह system check कर रहा है repair system android देखिए दोस्तों यह सब को check करता है तो दोस्तों कैसी लगी यह वीडियो यह आपको और यह app आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो अगर यह